It's a very good morning to all myself, Aanshika, your class teacher. So, बेटा, today is your English class. Take out your English copy. First of all, mention today's date. Which date is today? Today is 12th July 2021. Then, write HW, your role number, okay? बेटा, तो आज हमें क्या करना है? We have to write today A to Z, small letters. अभी तक हम लोग अलग-अलग letters लिखते थे. A11 page में, A, B, C, D, अलग-अलग page में. अभी आज हम sequencing करेंगे, एक साथ A to Z, small letter वाले साथ में लिखेंगे. तो आप इस screen पे देख रहे हो, मैंने पूरा A to Z, write किया हुआ है, small letter में, तो ऐसे ही आपको देखकर भी, सुन्दर-सुन्दर handwriting में मेरे जैसा एकदम write करना है. चलिए, मैं एक बार आप लोगों को read करा देती हूं. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z तो आप देख रहे हो, बेटा, कितना beautiful सा लिखा हुआ है नो copy में, तो आपको भी A, C, beautiful, beautiful handwriting में A to Z, write करना है, ओके, now come on next page, next page पे आपको फिर से आज की date write करनी, which is 12 July 2021, और homework और role number, फिर आप बेटा, इसमें मैं आपको एक new चीज़ बताने वाली हूं, कुछ होते हैं, five vowels हमारे होते हैं, कुछ नहीं, five vowels हमारे होते हैं, vowels का नाम आप first time सुन रहे होगे, हमारे English alphabet 26 होते हैं, total A to Z आप सीखते हो ना, A, B, C, D, पूरा Z तक, तो उसमें से five letters ऐसे होते हैं, जिनको हम vowels बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इन्हीं vowels का यूज करके words बनते हैं, तो ये five vowels कौन से होते हैं, लुक, A, E, I, O, U, इनको बोलते हैं, vowels, किनको किनको, फिर से पढ़ेंगे हम लोग, किनको किनको vowels बोलते हैं, A, E, I, O, U, तो बेटा कोई आपसे पूछेगा, कि how many vowels are there in English alphabet, तो आप क्या बोलोगे, five vowels, there are five vowels in English alphabet, which is A, E, I, O, U, इन vowels की help के बिना हम words नहीं बना सकते, ओके, तो ये vowels ही हमारे words बनाने के काम आते हैं, और जो बाकी letters बसते हैं, हमने A to Z में से A, E, I, O, U को तो vowels बता दिया, और जो बाकी letter हमारे बचे, कौन-कौन से letter बचे, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z, ये जो बच्चे हुए letters थे, इनको बोलते हैं, consonants, क्या बोलते हैं, consonants, तो आज ही class में आपको vowels और consonants अपनी copy में write करना है, vowels कौन-कौन से होते हैं, A, E, I, O, U, और बाकी जितने letter बच गए A, E, I, O, U को निकालके, वो सारे letters हमारे हो जाते हैं, consonants, ओके, तो आपको learn क्या करना है, vowels learn करने है, A, E, I, O, U, तो ये पूरा जैसे page page में write किया हुआ है, सेम, ऐसे ही आपको भी vowels and consonants write करने हैं, मेरे पास picture send करनी है, और vowels learn करके अपना audio भी मेरे पास send करना है, ओके, तो डू दीज टू पेज़ेज, एक में तो A to Z small letter आपको write करना है, और दूसरे page में vowels and consonants write करना है, and then send me picture, ओके, नौ बाबाई चिल्डरेन,